पबलिक होल्डिंग बोहत लोग आप में से बहुत लोग यहांपे आके गल्ती करते हो और कहते हो सर फ्रोंटर होल्डिंग तो जीरो है देखो एक कंपनी को ऐनलाइक करने के लिए हमें शेयर होल्डिंग पैटंग देखना चाहिए and बहुत लोग कहते हैं कि sir promoter holding तो 0 है वो 0 नहीं है आपको बाकी जगा plus पे क्लिक करने की दिरौत है जब आब बाकी जगा plus पे क्लिक करके दिखोगे तो आपको दिखेगा कि जो promoter holding 25% यहाँ थी वो यहाँ से उठके बस नीचे आ गई है बस उसकी केटेगराइजेशन चेंज हुई है ठीक है वो जीरो नहीं हुई है ठीक है तो इस तरीके से ध्यान रखो पब्लीक होल्डिंग हमारी 30% से कम होनी चाहिए कई बार हमें दिखता है कि पब्लीक होल्डिंग 30 से जादा है अभी मिनको exactly नाम याद नहीं आ रहा मैं सारे प्रॉफिट बुकिंग कर चुका हूँ आइम नॉट इंवेस्टे इन कैंप से उपर पहुंच किया प्रॉफिट बुकिंग हो गई बुक करो निकलो तो प्लीज कर लो एंड जिन्हों यहां पर हमें लग रहे कि पब्लीक के ओल्डिंग 14 पसेंट है लेकिन जब तक एक्सपेंड नहीं किया था तब तक हमें लग रहा था कि 24 पसेंट है इन्हें फॉर सम रिजन पब्लीक में कैटेगराइज किया हुआ है हम इनी कैटेगराइजेशन से हटा के जो है स्टडी करेंगे तो 24 माइनस 3 21 पसेंट होगा तो पब्लीक खोल्डिंग का आपको यह क्लियर होना चाहिए एज़व नहीं बिग प्लेस के नाम हटा के ही हमें हमेशा इस पर जो है ध्यान देना है ठीक है